देखिए, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं हमारे, जो भी भाई हैं जो हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को भी देखें और इस किस्से का भी आनंद उठाएं जो हम इस किस्सा इस वीडियो के साथ ऐड कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं ये किस्सा। और किस्सा शुरू करने से पहले इस चैनल को, Mohit bike modification channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस वीडियो को शेयर भी करें और कमेंट में बताएं किस्सा कैसा लगा आपको। तो चलिए भाइयों करते हैं ये किस्सा शुरू। एक लड़के की जो है सौतेली माँ थी, वो उसको बहुत मारती थी, बहुत पीटती थी, बहुत हर बात पर मारा करती थी, छोटी छोटी बातों पर पीटती थी उसे। तो वो लड़का काफ़ी परेशान था अपनी माँ से, बहुत पीटती थी उसे वो, हर बात पे लड़ाई झगड़ा, हर बात पे मारना कूटना। तो एक दिन उसकी माँ उस लड़के से बोली, बोले जा लकड़ी बीन के ला जंगल में से, वरना तुझे बहुत मारूंगी, और लकड़ी का गट्ठर जो है बंधा हुआ नहीं होना चाहिए, खुला हुआ गट्ठर तेरे सिर पर रखा हुआ होना चाहिए वो। अब वो लड़का चल देता है साहब। अब उनने लकड़ी बीन तो ली, मगर लकड़ी बीनने के बाद वो इतना बड़ा गट्ठर लकड़ी का सिर पर रखे कैसे, समस्या उसके सामने आ गई। जब समस्या उसके सामने आ गई तो वो बोला यार अब क्या करना चाहिए। तो मरता क्या ना करता, वो रोने के लिए बैठ गया जंगल में। अब वो रो रहा था लंबी लंबी टेरों से। तो वहाँ जब उस लड़के की आवाज़ भगवान तक पहुँची तो भगवान जी और माँ पार्वती जो है गहेसा करते फिर रहे थे, तो उन्हें उसकी आवाज़ गई लड़के की। बोला भाई ये लड़का इतने जंगल में क्यों रो रहा है? तो जब उन्होंने आकर उस लड़के से उसकी व्यथा पूछी, बोले बेटे क्यों रो रहा तू यहाँ? बोले साहब मेरी माँ ने जो है, मेरी माँ सौतेली है और वो मुझे बहुत मारा है उसने, और उसने ये कहा है कि बिना बंधा हुआ लकड़ी का गट्ठर लेकर आना है तुझे। अब मैंने ये लकड़ी बीन तो ली, अब मैं इसे सर पर रखूं कैसे, समस्या इस बात की आ रही है, अब क्या करना चाहिए मुझे। अब लड़के का इतना दुख सुन के भोलेनाथ और माँ पार्वती बोले अब इस लड़के की मदद करनी चाहिए। तो उन्होंने कहा, बोले बेटे ले एक मंत्र हम तुझे दे रहे हैं, ये ये ज़िंदगी भर तेरे साथ रहेगा, महादेव की चिपक चीज चीज को भी तू कह देगा वो जो है चिपक जाएगी, ले बेटे हम तुझे ये मंत्र दे रहे हैं। तो उसने जो है वो तो ये मंत्र देने के बाद उस लड़के को दोनों जने अंतर ध्यान हो जाते हैं। अब उस लड़के ने कहा गुरुदेव की चिपक, तो वो लकड़ी सारी चिपक गई। जब लकड़ी चिपक जाती है तो अपने सर पर रख के वो आके घर जो है फेंक देता है गट्ठर गुला का, जब उसकी माँ उसे रोटी देती है।
अब शाम को जब लकड़ी खोलने, जब रोटी बनाने के लिए लकड़ी खोलने लगी तो उससे लकड़ी नहीं खुल वो। तो बोली, अरे काय से बाँध के लाया, काय से चिपका लाया इसे, मुरैटा? और उनने तमाम तरह की उसे गाली दी। जब गाली दी तो उसने चुप अपने मन मन में कह दी कि महादेव की खुल। तो वो लकड़ी सारी खुल गई। और भाइयों देखो, अगर आपको किस्सा अच्छा लगे तो इसमें कमेंट करके हमें बताना ज़रूर, और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना, इस वीडियो को शेयर भी करना और लाइक भी करना। तो चलो आगे का किस्सा हम शुरू करते हैं। जब रात बीत गई, सुबह को फिर उसकी माँ चक्की में जो है आटा पीस रही थी, उसने कह दी महादेव की चिपक। उसकी माँ उस चक्की से चिपक गई और आटा पीसते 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 उसे आठ बज जाते हैं सुबह को। अब उसके बाबा बोले, भाई आज चक्की पीसती रहेगी या कुछ और काम भी करेगी, आटा ही पीसती रहेगी, इतने आटे की क्या ज़रूरत है हमें। अब साहब जब उसकी माँ पीसती रही, बोले मुझसे नहीं हटा जा रहे हैं यहाँ से, मैं चिपक गई चक्की से, पता नहीं क्या हो गया। अब उसकी पापा ने जब उसे खींचना शुरू करा तो उनने कह दी महादेव की चिपक। अब उसके पापा उसकी मम्मी से चिपक गए, वो खींच रहे हैं उसे, अरे मुझसे भी नहीं छूटा जा रही है, आप क्या करूँ कैसा करूँ। और भैया दोनों जने वो जो है चिपक गए। तो वो बोले, अरे बेटे जरा अपनी चाची को लाइए बुला के, देखिए हम तो चिपक गए, छुटाना जा रही है हमें। अब साहब वो अपनी चाची को गया भागा भागा बुला के, अरे चाची देखिए मेरे मम्मी पापा चिपक गए, उन्हें छुटाइए जरा चल के। अब साहब उसकी चाची आई, अरे क्या हो गया क्या हो गया। बोले देखिए हमसे छुटाना जा रही है, यूँ चक्की से चिपट गई, मैं इसे छुटा रहा तो मैं भी चिपक गया। अब वो उन्हें खींचने लगी, दोनों उपाड़ गए, तो उस लड़के ने कह दी महादेव की चिपक। अब साहब तीनों ही चिपक गए वो। जब तीनों चिपक गए तो बोला, अरे लल्ला अपने चाचा को ला बुला के मुझसे भी ना छुटा जा रहा। अरे मैंने क्या आफत आ गई। और जब उसके अपने चाचा को लाया लुबा के, चाचा बोले अरे क्या हो गया, तीनों कैसे कर रहे हो। बोले देखियो हमसे ना छुटा जा रहा। अब जो है जब उसके चाचा ने खींचा तो उसके चाचा भी, उनने कह दी महादेव की चिपक। अब उसके चाचा भी साहब वहीं चिपक गए। अब इसी तरीके से अपने ताई को लाया लुबा के, ताई भी वहीं चिपक गई, ताऊ को लाया, ताऊ भी वहीं चिपक गए। फिर एक दो मोहल्ले वालों को भी मुँह बुला लिया उन्होंने, वो भी वहीं चिपक गए। तमाम लाइन लग गई, दसों जने वहाँ चिपक गए उससे। अब सब बोले यार इन्हें तो कोई भाई हवा का चक्कर है, कोई हवा है, कोई शैतानी है, कोई हवा है, कुछ ऐसा ही है मामला, मामला है ज़रूर कुछ ना कुछ। सब बोले अब क्या करा जावे, हम खींचेंगे तो हम भी चिपक जाएंगे। तीन चार जो है मोहल्ले वाले भी जो है आए, अब क्या होना चाहिए यार, बड़ी समस्या। तो बोले वही फला जगह एक वो रहता भगत को लाओ लुबा के। बोले हाँ चलो भगत को लाओ। बोले इस लड़के को जो है भेज दिया लुबाने। बोले जा बेटे तू ही लुबा ला फिर जल्दी जा। अब वो लड़का उस भगत को लुबाने जो है चल देता है।
जब भगत को लुबाने गया, बोले जी ऐसे ऐसे बात है, हमारे यहाँ कई सारे जने चिपके पड़े हैं, आप चलो कोई हवा का चक्कर है। अब चल दिया साहब पैदल ही। अब पिछले ज़माने ज़माने की बात थी ये। जब वो वहाँ से आया तो रास्ते में उसे जो है पोटी लगने लगी भगत को। तो बोले यार यहाँ पानी तो है नहीं, अब पोटी लग रही है बहुत तेज़, मुझे क्या करो। बोले चलो यहीं कर लो, आगे देख लेंगे जैसे भी होगी। तो उनने जो है भगत ने वहीं अपना जंगल में कर ली पोटी। बोले यार अब कैसे करूँ, पानी नहीं है, पूछूँ क्या करूँ। बोले हाँ पूछ लो फिर। बोले यार कहाँ से पूछूँ। तो वहाँ एक मरे हुए ढोर की हरवाड़ पड़ी थी, जैसे मान लो जंगल में कोई जैसे जंगली जानवर खा के पूरी हरवा मांस खा लेते हैं, हरवाड़ पड़ी रह जाती है। बोले इसकी कौन से पूछ लो तुम। अब उनने हड्डे से जो पूछी, उनने कह दी महादेव की चिपक। अब वो हड्डा जो है भगत जी के यहाँ चिपक गया पीछे। अब भगत जी जो है भैया टांगा चले आए, हड्डे न छुट रहा उनके, भगत जी के पीछे लटक गया वो हड्डा। अरे बहन जी, भगत जी बोले क्या आफत आ गई बहन जी, मैं भी क्या हो गया। अब भगत जी आ रहे हैं पीछे हड्डा लटका हुआ, गांव वाले देख रहे हुए यार भगत जी को क्या हो गया, इतना लंबा हड्डा ला रहे हैं लटका के। भगत भी बेचारा परेशान, क्या करूं क्या ना करूं, बड़ी समस्या आ गई, हड्डा नहीं हट रहा, बतेरे मंत्र मार रहे भगत जी। <laughs> वाह भगत जी के मंत्र भी काम नहीं कर रहे, अब क्या हो। अब उन्होंने वहाँ आकर देखा तो भगत जी से ना बैठा जावे ना खड़ा हुआ जावे, हड्डा लटक रहा था पीछे। तो वो भगत बोला यार तू जा मेरी भगतनी को लुबा ला, वो मुझसे भी तेज है, जल्दी जा तू लुबा के भैया, भगत नहीं कर सकती है इसमें कुछ। बोले अच्छा। अब साहब लड़का गया भगतनी को लुबाने, बोले जी पहुंच गया वो भी। भगतनी से बोला जी देखना बड़ा बुरा मामला हो गया, भगत जी के ऐसे ऐसे कोई हवा का हवा पीछे पड़ गई, उनके हड्डा लटक गया पीछे, यहाँ से गए हम, हड्डा लटक गया पीछे उनके। बोले अच्छा। बोले चल मैं चलती हूँ, कितनी बड़ी हवा मैं देखूंगी। अब साहब भगतनी को लुबा के वो आ गया। जब भगतनी को लुबा के आ गया तो चलते चले आ रहे भगत, बीच में एक रास्ते में नदी पड़ती थी बहुत गहरी। तो बोले लल्ला मेरे यहाँ तो कपड़े भीग जाएंगे। तो बोले चलो ठीक है, कपड़े भीग जाएंगे तो तुम जो है
इसे कौन देखेगा?
तो कपड़े भीग जाएंगे तो तुम ऐसा करियो हाथ ऊपर करते चले जाइए, न्याय पानी में कुछ दिखाई दे रहा। अब भैया जब उनने जो है पकड़ लिया, अब वो जो है कपड़े अपने ऊपर करते हुए चली गई। जैसे पानी आता चला गया वो अपने कपड़े उठाती चली गई। जब हाथ हो गए सीधे ऊपर को तो उनने कह दी महादेव की चिपक। अब जो है भैया वो निकली पानी में से निकली भैया ऊपर को थे ही हाथ। सब गांव वाले देख रहे भगतनी को क्या हो गया, हाथ नीचे को ना हो रहे भगतनी के। मैं यार कैसी आफत आ गई, भगत जी आए हड्डा लटका गए, भगतनी आई है हाथ ऊपर करके, क्या हो गया, बड़ी समस्या है। अब है तो है क्या मसला, बात समझ में नहीं आ रही। गांव वाले भी परेशान, भगत भगतनी भी परेशान, बहन चो कौन सी हवा ऐसी पल्ले पड़ गई जो सब चिपके पड़े हैं, छुट नहीं रहा कोई।
तो उसकी माँ बोली, कुछ मानो या ना मानो, कोई लड़के पे इस पे ही है करतमा, यू बिना बंधी हुई लकड़ी लाया था और मैंने इससे कही, मैंने अरे इसे लकड़ी को तो खोल दे, मगर मुझसे तो खुली नहीं, नहीं खोली थी वो कुछ अपने मन मन में कह के। तो गांव वाले बोले, अरे बेटे तुझ पे ही है कुछ ना कुछ, तू इन्हें सही कर दे, क्यों इन्हें दुखी कर रहा। बोले जी मुझ में ना है कुछ भी। तो उसका बाप बोले, अरे बेटे कर दे तू ही, क्या हो गया, क्यों हमें परेशान कर रहा, बहुत परेशान है। तो बोले पापा देखो ये बहुत मारती थी मुझे, जब तो तुम भी कुछ ना कहवे, मैं रोज पिटता रह गया। बोले बेटे चल अब जो भी हो गया अब इसे माफ़ कर दे, इसे खोल दे, है तो तेरी माई। बोले उसकी माई बोली, बेटे आज के बाद मैं तुझसे कुछ ना कहने की हूँ, खोल दे। तो उनने कह दी महादेव की खुल। तो सब वो
महादेव की खुल्ला महादेव की चिपका।
महादेव की खुल कहेगी तो सारे सारे जने खुल गए और भैया वो भगत भगत ने तो भाग गए अपने घर को। तो भाई जो ये किस्सा आपको पसंद आया हो तो कमेंट करके बताना और हम दोबारा भी ये किस्सा इस वीडियो के साथ डालेंगे। अगर अच्छा लगे तो कमेंट करना, शेयर करना और Mohit bike modification channel को सब्सक्राइब भी करना। ये आपके मनोरंजन के लिए रिकॉर्ड करा गया। शुक्रिया, धन्यवाद।